तो सदन में गहलोद के निशाने पर RSS और जन संग ही रहा और आजादी की जंग से लेकर मौजूदा इस्थती का भी जिक्र किया इसी मुदे पर आज बिग फाइट में बहस के लिए हमाई साथ बहुत खास महमान मौजूद हैं हमाई साथ हैं बीजपी विदायक अविनाश गहलोद जी निर्दली विदायक बलची तियादो जी हमाई साथ हैं राजिनितिक विशलेशक मिखलेश जैमिनी जी हैं और साथी कॉंग्रस विचार रितु सोमानी जी हमाई साथ हैं आप सभी का बहुत स्वागत है बिग फाइट लाइव में अविनाश गैलोट जी आज पूरी तरह से जो कटाक्ष किये गए जो सवाल किये गए और घेरा गया तो बीजेपी और आरेसस को मुख्यमंत्री के उद्वोधन में यही नचर आए जी श्वताजी जो इस दो शरू होने के पहले दिन पहले वक्ता के रूप में राज़िस्तान सरकार के स्वाई शासनल मंत्री और संस्दिक कारी मंत्री सांति धरिवाल जी ने लोक तंतर पर और सविधान के उपर बात करने की बजाए अपनी चीर परचित अंदाज में कॉंग्रेस की सेली के हिसाब से उन्होंने उस सम्विधान के बजाए भारतिय जन्ता पार्टी परदान मंत्री मोदी और रसस के उपर हमले करने सुरू कर दिये जिस तरीके से सरुदले बैठक हुई थी इस विधान सबास सतर से पहले उसमें ये तैख हुआ था कि हम लोग सम्विधान के उपर बात करेंगे हमारे जो मौलिक अधिकार हैं करतवी हैं उनके उपर बात करेंगे पर दुर्वागी का जाएगा कि जिस लक्षे को लेकर ये विधान सबाहूत की गई थी उसमें सम्विधान के उपर इन लोगों ने कांग्रिसी मित्रों ने बाते कम की और एक दूसरे के उपर छीटा कास्य करने का काम इनों ने किया साफ तोर पर इनकी जो मैं बातों से लगा ये ऐसा था कि ये आज की जो परिस्टी है नेंदर मोदी जो केंदर में मजबूत सरकार इनकी बनी है और जो मजबूत तरीके से हम लोग आगे बढ़ रहे ग्राफब बढ़ने की जबे गिर रहा है इसका विजगर यहां पर किया गया लेकिन बार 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 b Gip की तरफ से यह कहाजा रहा है सत्र साल कुछ नहीं हुआ संतर साल संविधान को भी हुगा गया है संसाने है अईसे में दोनों बाट और चुछ जोड़कर करें ये किसी से छोपी वी चीज नहीं है और बहुत अच्छे अच्छे प्राइमिनिस्टर हमारे देश में बने उन्होंने खूब काम किया और देश की जनता ने विकास में भागीदारी निभाई यह कोई एक व्यक्ति विकास नहीं करता है कि कोई सरकार बनिगी सीक्राइब करता है और दूसरे पुञ्राइब करता है लोगG करते हैं और ये फिर के देश के तहर्रे में विकास होता है ये तहीक है आप एक प्रिक्रेंट को नेचा दिखाने के लिए या पालिटी प्रत्यारोब कर सकते हैं बट ऐसा नहीं है जैसे मान लिजे मोदी जी बने उससे पहले भी तो विकास हुआ ना अटल जी बने तो उन्होंने भी विकास किया ना ऐसा तो है निक सब कुछ आज मेट्रो ट्रेन हवाई जाज सब कुछ हवाई अडे एरपोर्ड मॉल यह सब कु कि देन कभी नहीं हो सकती कभी बी किसी वीयकती को यहन कार नहीं होना चाहए कि मैं ही कुछ कर सकता हूं और जीस दिन आद्में मैं आ गई तो यह इतियास गवाई जिस भी व्यक्ति में हैंग कारा आ गया तर उसका पतन चालो हे जाता यहका ने भी ज Tracy मंत्री просто की गटना करम हुआ और जो हर्याना में हुआ या जो लगातार आप देखे रहे हो गोवा है मनीपाल है जहां पर भी जो भी कुछ हो रहा है उससे बहुत इस पस्ट जाहिर होता है कि अपनी मन मरजी से अपनी सहुलेत जब हमारी सहुलेत है मैं में खुद की सहुलेत है तो कोई स समय सीमा नहीं है अचानक में सारे काम होता है ऐसा परतीत होता है कि देश समय ठातारे में कि अदर आई हां सब्सक्राइब नहीं लगा हुआ था लोग तंत्र को मजबूर करने का मानों की देश में अबाद का लो सब्सक्राइब नहीं लोग तंत्र की द्वाई नहीं होगी जिस दिन घरी थी उसके बाद में चार बीज़ेपी की बहुत वानी सरकारों को इसी कॉंग्रेस सर्कार अब अबनाशी अभी आपने बात रखिए अपने मित्रेशी की बात जाना है उस समय कहा था मोबाल गेज का म अबनाशी आपने महरास्त का जखर किया ठीक है आपने बीबात रखिए आपने महरास्त का जखर किया ठीक है बहुत सारी चीज़ें गिनादी लेकिन सत्तर साल में बहुत कुछ अच्छा भी है बहुत कुछ नेगेटिव भी रहा है दोनों चीज़ें अब यह किसी एक को क्रेडिट अच्छे के लिए देना या फिर सवाल ही उठाते रह जाना यह भी नहीं रही है जिसकी विचार धर गेलो ते एक बात और जरूर यहां पर जिक्र किया था कि सम्विधान कॉंग्रस ने बनाया बीजेपी का इसमें कोई योगदान नहीं था और इसलिए इस बात को एक्सेप्ट करें बीजेपी जो की स्विकार नहीं कर रही है यह बात भी एहम रही उनके आसमुद है देखि अग्से अटेक किया साथ में उन्होंने जो राजस्थान के बड़े नेता हैं उनको भी घेरने में कमी नहीं रखी उन्हें कहा गुलाब चंद कटारिया जी कहा आप 75 साल के पूरे हो गयों कहलास में एकवाल जी से कहा कि आप पूरे हो गया और दो दो बाइलेक्शन हो सकत है संत्री बोले रात है सुबह सुबह की बात है तो जो आज उनका लहचा दिखा जो एक व्यंगात्मक जो भासा उन्होंने प्रियोग की वह दिखाती है कि वह बहुत कॉन्फिडेंस वाले लीडर है और वह सीधा मोदी जी से सीधा रूबरू और सीधा उन पर ही अटेक कर रहे हैं और मोदी है तो मुम्किन है लगबख चालीस बार से अधिक बार इस नारे की व्याख्या करके दिखाई कि मोदी है तो क्या क्या चीज़े मुमकिन है देश में एडी सीबी आई इंकम टेक्स इनका मिश्यू जो रहा है उसके बारे में बात की इसके इलावा इनोंन ने बात की कि जनसंग क्या करता था, किस तरीके से बैरोजंग जी सिकाउठ हमने कभी बाजपा मुक्त की बाउने की बात नहीं किया, आप कांग्रेस मुक्त अन्य की बात करे कि देश की लोगतंत्र खत्रे में आज उन्होंने फैसला दे दिया उसके बाद वह आकर बताए कि उन्होंने ऐसा क्या किया तो सीज़े अब तो कौमन आदमी हो गए समिधान में आर्टिकल 21 में यह कहा है कि आपकी जो उपिनियन है उसकी वज़े से किसी दूसरे की प्राइवेसी दखल नहीं हो इसके अलावा उन्होंने 51 आर्टिकल 51 के में चीज लिखी हुए मूल करते वे उनकी भी बात की और यह कहा कि जो समिधान है इसमें 70 साल में काफी यहां पर उठान के संबोधन भी एक कुछ आहम बाते रही है लेकिन अबनाज कहलो जी घेरा ठीक है इन तमाम मुद्दों को लेकर है लेकिन कहीं नकर एक शक्ति प्रदर्शन भी नजर आया एक बिगुल नजर आया पंचाज चुनाओ को लेकर जो आज सालक पर के पड़ेगी क्या इससे लेकर भी आप कुछ रड़ निती बन रही है जी जिस मुद्दे को लेकर आप बात कर रहे हैं आज जिस तरके से कॉंग्रेस ने के अंदर की आर्थिक नीतियों को लेकर जो धरना फर्दर्शन किया मैं आप से एक बात पूछना चाहता हूं मीडि या ओफिस बैट के बात कर रहा हूं क्या फश इंडिया वालों को कभी बीजेपी ने या पार्टी ने कभी कहा है क्या आपके ऊपर कभी कोई पर्तिबंद लगाया है कभी आपको विचार रखने से रोका आपको कभी या दूसरे और चैनल वालों से पूछ लिजिए इस त बताजा उदान में बताता हूं कि चोधे वीत आयो का पैसा जो हमारी केंदर की सरकार का पैसा है जो पहले सीधा ग्राम पंचा इतों के खाते में आता था आ क्या हालत कर रखी आपने फिचले दो मेने से केंदर ने पैसा वो दिया और पंचार या पिछले पांच साल चीक पिछले पांच सालों में सरकारी नोकरियां बिल्कुल नहीं दी गई भरतिया नहीं हुई है और तो यह जो इस सरकार पे आक्षयब लगा रहे हैं यह न्यूस पेपर नहीं पड़ते हैं इस सरकार ने खिलाडियों के लिए पहला प्रदेश राजस्तान जिसमें खिलाडियों पता किजिए चौदे वितायों का पैसा है आप पैसा आपने क्राम पज़े बेजा नहीं इस देज की सतर परसंट आप इस ग्रामी इलागों में निवास करती है उनका किसे होगा आप बताईए ना आपके मन में कहीं न कहीं डर है इसले आपने दो हजार इक जन्गना क्यादा चली ठीक है आप यह कहना चाहरे है कि 5 साल तक सबकु स्थीक था आप आप दर कहा ने क्या ने चली ठीक है उसके बात कर सकते देना ऐसा क्या था पिछली ठीक है प्रदेश की पांगरेस संटार इस पहले अब नाजी रितु जी एक पर एक में में तेज जहां है और मैं जनता भी देख रहे हैं किसने क्या किया पिछले पांगरेस सब्सक्राइब ने कुछ चीज़ा रितु जी ठीक है आपने आपने जवाब भी दिया और उन्होंने पर अपर रगदे लिक मितले हैं पंचाय चुनाओं से जुड़ी हुई कल एक एहम बात है हमाराम जी जो पूरु मंत्री उन्होंने सदन में रखी उन्होंने कहा कि पिछली भाजपा सरकार ने दो ऐसे कानून बनाया है जो गाउं वालों पर भारी पड़ रहे हैं एक तो तीसरी संतान होने पर चुनाओं दूसरी सेक्षिनिक योग उन्होंने मुख्यमंत्री अशोग गैलोट से भी कहा कि मलें एंपी तो चाहे जितनी संताने पैदा करें और गाउं का आदमी तीन संताने पैदा करता है तो चुनाओं के लिए योग ठहरा दिया जाता है ऐसे ही एजुकेशन का हो रहा हूं उन् मिला के बात यह है कि अगर यह दोनों चीज़े अटा दी जाती है कि गाउं में बहुत बड़ी समश्या है कि ग्रामीन महिलाएं पड़ी लिखी नहीं है और तीसरी संतानोनावा कॉमन बात है तो यह जो पंचाया चुनाओं के पहले की जो भूवी का बनाई जा रही है उन जीत का पर्चम फैराने की प्लानिंग बना चुकी है अब उससे कैसे जीतते हैं यह इनके बीजेपी को स्ट्रेटीजी बनानी पड़ी है बलजीत यादो जी आपको लग रहे कि बीजेपी ठीक है निकाय चुनाओं हो गया इसके बाद भी और काफी कुछ है जो प्लस कॉं संबोधन के बाद क्या नज़रात देगे निश्यत रूप से बीजेपी के सामने होती कठिन परिक्षा है क्योंकि सहरों में बीजेपी को स्ट्रोंग मानते आए सहरों में जब बीजेपी बुरी तरह से हार गई तो इनको ग्रामीन एरिया में तो बहुत ज्यादा मेहनत करन ज़्यादा मेहनत करने की जड़ पड़ेगी क्योंकि इस से कॉंग्रेस उत्साइत हुई है कॉंग्रेस को लग रहा था कि सहरों में हमारा भूमत नहीं आएगा सहरों में शायद कोई मोदी मैजिक चलेगा अभी अभी धारा 370 जो हटाई वो चलेगा उसका कोई फैक्ट च सहरों में नहीं चला उससे कॉंग्रेस का कारेकरता बहुत ही ज़्यादा उत्साहित है और इसलिए आपने देखा होगा परदर्शन में भी उनमें काफी उत्सा देखने को मिला और यही गाउं-गाउं तक उत्सा मुझे लग रहा है उनको बहुत बड़ा फाइदा देगा और बीजेपी का जो कारेकरता है वो इस रिजल्ट को देखके थोड़ा सा मुझे लगता है कि वो डिमोडलाइज गाउं का कारेकरता हुआ होगा जिसका उसको नुकसान बुगतना पड़ेगा अब आगे तो देखो सब कुछ जनता पर डिपेंड करता है पर मुझे यह लाते परदादाओं के नाम चेंज नहीं हुए तो दोनों इस्यूज पे भी अशोग एलोत की लगबग लगबग राजामंदी थी तो अशोग एलोत कल पूरे दिन इसलिए बैठे थे कि उनका पूरा स्टेडी करनी थी अभी वसंदर राजे जी अगर और कोई मुखमंत्र इसलिए जो चर्चा होती उनमें सामाने तोर पर सारे दिन नहीं बैठते लेकिन अशोग एलोत एक शार पॉल्टीशन है पूरे दिन बैठे रहे और उन्होंने जो रूरल बैक्ग्राउंड की जो नीड है उसको स्टेडी किया उसका एनलाइसिस किया और उसके जो सब जमीन से उठे वे नेता है तो उन्हें जमीनी तकलीफ जमीनी हकीकत से पुरी तरह से वाकी पिछले पांच सालों में वसंदर जी की सरकार में जो कामकाज हुए हैं क्या वो कम हुए थे क्या मैं पूर्ण विश्वास के साथ क्या सकता हूं कि राजस्थान के इत्या इत्यास रहा है यह राजस्थान का इत्यास रहा है ऐसा नहीं कि आपकी तर्डेट सो सीटे लेकर 21 पर आगये ऐसा भी नहीं है हम लोग तीहतर सीटे लेकर आये हैं पॉइंट फाइव परसेंट का भी अंतर था मातर डेट लाग बोटों के अंतर से इसलिए वह तो चुना पर अभी 2021 दो साल बाद में यह जंगरना हो जाती उसके बाद में कर ले तो कोई फर्ग नी पड़ता मुखी रूप से मैं कहना चाहता हूं कि आने वाले समय में भारतिय जनता पार्टी कहीं कहीं हारके कारणों का विस्टलेशन करेगी और अगर कहीं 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 कमजोर उसक करें करने के बाद मैं और हृस का बाद में इस देश का पर्थम वेक्ति राष्ट वती किसकी इस vandaag कि यह कोंचे नहीं होucking है तो बार बार बोल रहे थे तो अध्यक्स को मुख्वंत्री दिफां प्टानि कशा संसे, एक चोटा, उड़ा आपको देता वाँ पहुचा। इसलिए यह सामजी सरोकार का काम अगर करने का कारी करती है। अगर काम हो रहे होंगे तो उसे तो वैसी सरकार चाहिए जो काम करे जो उसकी सुने। कि यह तो इतिहास रहा है इससे नहीं बचा जा सकता है इसलिए हो सकता है कि हम लोगों कि यह तो पहुंचाने के आफशकता नहीं तो जनता को पता चल जाता हमारे काम कि अगर हमारे केंदर की नीतियों के खिलाब किस लिए दे रहे थे आप घर में बैठ के कर सकते थे ना बाता काई के लिए ते लगों को पर सब्सक्राइब किया था देखे मैं आपको सच्चा ही बताता हूं सेता जी राजनीती में होता क्या आ रहा है हमारे देश में जो देश का दुरभागी है कि पार्टियां खुद काम करके और सकारातमक्द तरीके से जनता का विस्वास जीतने की जगें पे है कि हम दूसरे की पितनी जोरतार धंक से बुराई करें और दूसरे को कैसे वद्नाम करें और इस जनता में जो उसकी नाराज़गी हो उसका लाभ हम ले लेगा है यह चलता आ रहा है मैं तो यह चाहता हूं मैं सभी जो भी political party मैं तो उनसे सबसे गुजारिस करता हूँ कि देश में ये सुरुवात होनी चाहिए कि हम काम करेंगे अपने काम के नाम पर बूट मांगें ये एहम बात आपने करेंगे एक लास कमेंट मितलेश है कि जिस तरीके से आज इस देश में माहोल है राजनीती का और constitution पर बोलते हुए जो विधायकों की बात आई उसमें कहीं कहीं लगा कि constitution की literacy का अभाव है ये 200 MLA 7.5 करोड जनता नहीं ने चुना है लेकिन constitution जो एक बहुत जरूरी चीज है कि विधायक को आना चाहिए तो इससे दो दो दिन की बहस से मुझे जो लगा है वह लगा कि constitution की training देने की जरूरत है क्योंकि कई विधायक तिरंगे में तीन जो रंग है उनका क्या महत्व है ऐसे कई चोटे-चोटे सवाल नहीं बता पाए तो इस पर भी चर्चा होने चाहिए कि 70 साल बाद जो देश का अमारा प्रतिनी दोत्य कर रहा है जो समिधान बहुत पवित्र चीज है उसके बारे में पूरी तरह से जाने और जाती और धरमवीन समाज बनाने की जो कलपना वो पूरी कर सके तो इसलिए एक ऐसा कोई कैम्प लगा है जिसमें जो नए विधायक है वो constitution को जाने समवन्धान की जानकारी उन्हें पूरी तरह से हो तो कि विधान सभा में बैठे हैं बग बग खत्म हो रहा है अवनाजी जिस सुर्वात हुई थी संसदी कायरे मंतरी ने बाबा साब भीमरा अमेड़कर जी के बारे में जिस तरगी बात कही थी निश्ची दरूफ से ये कलकी जो था और समवीधान को कलंकित करने का जो उन्होंने काम किया था ये राजिस्तान प्रदेश की जंता कॉंग्रेस को कभी माप ने चलिए जनता तो सब देख रही हो सबको सुना भी है विधान सभा में किस ने क्या कहा क्या सवाल उठाया और सम्विधान को लेकर क्या विचार वेक्ट की वो भी सुने चली बहुत शुक्रिया आप सभी का इस चर्चा में शामिल होने के लिए तो 70 साल सम्विधान को गया इसी को लेकर ही चर्चा दो दिन विधान समा में चलिया जो बोधन था मुखी मंत्रे शो कहलोट का तमाम एहम बातों का दिक्र उन्होंने क्या लेगे साथी साथ यह भी कहा कि कॉंग्रेस की देने का युग्रेस का युगधान सम्विधान बनाने के लिए बिल्कुल तयार है रहा कि आलने वाले वक्ते बड़ी चुनौती बीजेपी के लिए यहां पर जरूर रहने वाली है चलिए सिक्ता बिग फाइट लाइब में आज के लिए बस रता है